आपको विश्वामित्र और मेनका की कथा तो मालूम ही होगी। जब विश्वामित्र तपस्या में लीन थे, मेनका ने विश्वामित्र की तपस्या भंग कर दी थी। विश्वामित्र मेनका पर मोहित हो गए थे और फिर उन्होंने उससे विवाह कर अपना अलग संसार बसा लिया था। लेकिन मार्कंडेय ऋषि जब तपस्या करने लगे तो इंद्र को फिर से अपना सिंहासन खतरे में नजर आने लगा। तब उन्होंने मार्कंडेय की तपस्या भंग करने के लिए उर्वशी को भेजा। उर्वशी तपस्या स्थल पर पहुंच गई और उसने अपनी सिद्ध शक्ति से सुहावना मौसम बनाया तथा हर तरह का कामुक नृत्य और गान किया। लेकिन मार्कंडेय ऋषि टस से मस नहीं हुए। कहते हैं कि तब अंत में उर्वशी को निर्वस्त्र होना पड़ा। फिर मार्कंडेय ऋषि ने अपनी आंखें खोलकर कहा कि हे देवी, आप यहां किस लिए आए? इस पर उर्वशी ने कहा कि हे ऋषि, आप जीत गए, मैं हार गई। आप टस से मस नहीं हुए, आप सचमुच ब्रह्मज्ञानी हैं। लेकिन यदि मैं आपसे हारकर स्वर्ग गई तो मेरा मजाक उड़ाया जाएगा, इंद्र की उलाहना का सामना करना होगा। उर्वशी ने कहा कि मैं इंद्र की पटरानी हूं। इस पर मार्कंडेय ऋषि ने कहा कि जब इंद्र मरेगा तब तुम क्या करोगी? उर्वशी बोली, मैं चौदह इंद्र तक बनी रहूंगी। मेरे सामने चौदह इंद्र अपनी अपनी इंद्र पदवी भोग कर मर जाएंगे। मेरी आयु स्वर्ग की पटरानी के रूप में है। अंत में इस संवाद के बीच ही फिर इंद्र आए तथा कहने लगे कि हे ऋषि, आप जीत गए, हम हार गए। चलो आप अब इंद्र के सिंहासन पर विराजमान हो जाओ। इस पर मार्कंडेय ऋषि बोले, रे इंद्र, क्या कह रहा है? इंद्र का राज्य मेरे किस काम का? मैं तो ब्रह्म ज्ञान की साधना कर रहा हूं। वहां पर तेरे जैसे लाखों इंद्र हैं। तू भी अनन्य मन से ब्रह्म की साधना कर ले। ब्रह्मलोक में साधक कल्पों तक मुक्त हो जाता है। इस पर इंद्र ने कहा कि ऋषि जी, फिर कभी देखेंगे। यदि आप मेरे सिंहासन पर नहीं बैठना चाहते तो ठीक है, ये अच्छी बात है, आप साधना करते रहें। अब यह तो कम से कम स्पष्ट हो गया कि आप इंद्र पद के लिए साधना नहीं कर रहे हैं, तो मैं निश्चिंत हूं।